Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट budget. आप देख सकते हो यहाँ पे google आपको ऑप्शन देता है कि आप अपना डेली budget सेट करो, आप कितने पैसे खर्च करना चाहते हो वो आप सेट करो। नाउ budget बहुत ही बहुत ही बहुत ही मेजर फैक्टर है जो ये डिसाइड करेगा कि आप अपने बिजनेस के डिजायर्ड गोल्स अचीव कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे। सी, अगर आपका गोल बहुत बड़ा है बट जो आपने budget डिसाइड किया है वो उसके प्रपोर्शन में नहीं है, वो उसके साथ अलाइंड नहीं है, देन आप अपना गोल अचीव नहीं कर पाओगे। अगर आपका गोल है बहुत बड़ा, आप करोड़ों का टर्नओवर अचीव करना चाहते हो बट budget आपने बहुत ही नॉमिनल सा रखा हुआ है, तो फिर उससे होने वाला कुछ नहीं है। क्यों नहीं होने वाला कुछ नहीं है? क्योंकि जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वो देन मार्केट पे कैप्चर कर लेंगे, वो अपना budget बढ़ा के क्या करेंगे, मार्केट पे कैप्चर कर लेंगे, सारा ट्रैफिक उनके पास जाएगा, आपके पास नहीं जाएगा, राइट। तो ये बहुत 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 ज्यादा जरूरी है आपके लिए समझना कि budget आप कैसे डिसाइड करो। देखो, मैं जब भी गूगल सर्च ads बनाता हूं या कोई भी कैंपेन कहीं भी रन करता हूं, तो मैं हमेशा जो मेरा गोल होता है वो ये होता है कि मिनिमम, चाहे कितना भी महंगा कीवर्ड हो, चाहे कितना भी महंगा कुछ भी हो, मिनिमम मैं डेली, मिनिमम मैं बता रहा हूं, कम से कम 100 लोग कैसे भी लैंडिंग पेज पे विजिट करने चाहिए, मिनिमम 100। अगर आप 100 लोग डेली नहीं भेज पा रहे देन आपके लिए बहुत दिक्कत की बात है। आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि आप डेली 100 लोग कम से कम भेज पा रहे हो, नहीं तो आपके लिए दिक्कत है। अब देखो, सपोज करते हैं कि आपका डेली का budget है 1000 रुपए, ठीक है, डेली का budget कितना है, 1000 रुपए, और इस हिसाब से आपका मंथली कितना budget होगा, 30,000, ठीक है, मंथली हो जाएगा आपका 30,000। अब सपोज करो कि जो सीपीसी है आपका वो है 70 रुपए, ठीक है, जो आपका सीपीसी है वो कितना है, 70 रुपीज। ये कहां से पता चलेगा आपको, तो ये जब आप कीवर्ड रिसर्च करोगे ना, टूल्स में आके, कीवर्ड प्लानर पे आके जब आप, अ, कीवर्ड रिसर्च करोगे तब आपको एक एवरेज पता चल जाएगा कि आपका budget कितना है, कि आपका कॉस्ट पर क्लिक कितना है। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं यहां पे जाके सर्च करूं Digital Marketing, इंडिया के अंदर, या मैं एक काम करता हूं, सपोज करो मुझे दिल्ली में सर्च करना है, तो मैं यहां पे गया, मैंने लिखा दिल्ली और यहां से इंडिया हटाया और इसे किया सेव। तो आप देखो ये क्या बता रहा है मुझे, तीस रुपए से लेके एक सौ बीस, एक सौ बाईस रुपए तक बिड है। अब अगर मैं चाहता हूं कि मैं हमेशा ऊपर देखूं, मेरी एड हमेशा टॉप पे आए, तो मुझे हमेशा हायर बिड करना पड़ेगा, नहीं तो आप कभी भी टॉप पे नहीं आ पाओगे, राइट। क्वालिटी स्कोर फैक्टर है जो हमने बात की थी, जिसका मतलब है कि बिड और क्वालिटी दोनों एक फैक्टर है एड रैंक डिसाइड करने के लिए। खाली क्वालिटी स्कोर से कुछ नहीं होगा, अगर आपकी बिड अच्छी नहीं है तभी भी आप ऊपर नहीं आ सकते। तो हमेशा आपको बिड, जब मैं ads रन करता हूं तो मैं क्या करता हूं, जो भी google का top of the page bid है मैं उससे ज्यादा बिड करता हूं ताकि मैं सारे इंप्रेशंस मेरे पास आए, राइट। तो एक सौ बाईस रुपए का एक क्लिक है, तो सपोज करो यहां पे मैंने लिख दिया एक सौ बाईस, मैं एक सौ बाईस से बिड करूंगा ताकि मैं क्या हूं, मेरे को सारे वो मिले, मेरे को सारे इंप्रेशन मिले जो कि मेरे budget में है। अब देखो डेली का budget है मेरा हजार और एक क्लिक है एक सौ बाईस रुपए की, तो मेरे को टोटल कितने क्लिक मिलेंगे डेली? जस्ट आठ क्लिक्स, जस्ट आठ क्लिक्स। आप इमेजिन करो डेली बस आपके वेबसाइट पे कितने लोग आएंगे, टोटल आठ क्लिक आ रहे हैं आपके पास, तो मंथली क्लिक कितनी होगी आप देखो, मंथली बस आपके पास दो सौ पैंतालीस क्लिक्स होंगी, दो सौ पैंतालीस आपके एड पे बस दो सौ पैंतालीस क्लिक आएंगी जी। आप ये लगा लो आइडिया, देख रहे हो कितनी मुश्किल है, बस ढाई सौ लोग महीने में आ रहे हैं आपके पास। और अगर इनका कन्वर्जन रेट है दस परसेंट, लीड्स का कन्वर्जन रेट है दस परसेंट, तो डेली आपके पास बस एक लीड आएगी और महीने में बस आपके पास पच्चीस लीड्स आएंगे। दैट्स इट, जस्ट पच्चीस लीड्स महीने में। अब फॉर एग्जाम्पल जो आपका lead to customer conversion rate है, ठीक है, जो lead to customer conversion rate है वो है मान लेते हैं बीस परसेंट, ठीक है, तो आपके पास टोटल कितने कस्टमर होंगे? बस पांच। एक महीने में आपके पास जस्ट पांच कस्टमर होंगे। बहुत ही बुरी हालत है। तो मेरा गोल हमेशा क्या होता है कि डेली कम से कम मैं सौ क्लिक्स लाऊं, और यहां पे डेली कितने क्लिक्स आ रही हैं? जस्ट एट। तो मुझे अपना budget इस हिसाब से सेट करना है कि डेली मैं हंड्रेड क्लिक्स ले आऊं। तो अगर मैं अपने budget को करूं तीन हजार तो मेरे पास क्लिक आ रही है पच्चीस। अगर मैं कर दूं बारह हजार तो नाइनटी एट। अगर मैं साढ़े बारह हजार डेली का budget रखूं तो मेरे पास डेली कितनी क्लिक्स आएंगी? एक सौ दो। ठीक है, डेली एक सौ दो क्लिक्स आएंगे मेरे पास। अगर मुझे एड रन करनी होगी तो मैं क्या करूंगा, अपना डेली का budget रखूंगा कम से कम बारह हजार पांच सौ। और मैं सेम चीज आपको भी सजेस्ट करूंगा कि आप डेली का budget ऐसे रखो कि कम से कम सौ क्लिक्स आप कैसे भी लेके आ रहे हो। अब अगर कहते हो कि नहीं मेरे लिए इतना budget रखना डेली का पॉसिबल नहीं है, देन उस केस में तो क्या ऑप्शन है आपके पास, आपको budget कम रखना पड़ेगा। बट फिर आप उतने अच्छे रिजल्ट्स एक्सपेक्ट मत करो, प्लस आपका जो भी गोल होगा उसको अचीव करने में जो टाइम लगेगा वो भी ज्यादा लगेगा, राइट। अब अगर मैं डेली एक सौ बाईस क्लिक आ रही है तो महीने में मैं तीन हजार लोग मेरी वेबसाइट पे आ रहे हैं, दस परसेंट कन्वर्जन रेट के हिसाब से तीन सौ मेरे पास लीड आ रही हैं और इकसठ मेरे पास नए कस्टमर आएंगे। अगर पहले ये कस्टमर कितने थे, पांच, अब है इकसठ, राइट। तो मेक श्योर कि आप ऐसे budget सेट कर रहे हो कि सौ लोग कम से कम लेके आओ, नहीं तो आपके लिए बहुत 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 ज्यादा प्रॉब्लम, ठीक है। तो आई विल सजेस्ट यू कि आप अपनी इंडस्ट्री के बारे में कीवर्ड रिसर्च करो, आप देखो कि क्या-क्या कीवर्ड्स हैं जो हमने पहले सीखा था, देन आप उन कीवर्ड्स का प्राइस देखो, देन आप देखो कि अगर आप कितने पैसे इन्वेस्ट करोगे तो कितने आपके पास लीड्स आएंगी। इस video के नीचे मैं ये, अ, एक्सेल शीट लगा दे रहा हूं, एक्सेल शीट का लिंक दे दूंगा, आप इस एक्सेल शीट को डाउनलोड करके just play around this and see कि आप क्या नंबर आते हैं आपके पास। आप बस इन्हीं सेल को चेंज करिएगा जिसमें ये, अ, पर्पल वाला कलर है, जो बाकी हैं जिसमें ये कलर नहीं है आप उस वाली, अ, सेल्स को चेंज मत करिएगा क्योंकि उसमें आपका फॉर्मूला लगा हुआ है, अगर उसे आप चेंज करोगे तो कैलकुलेशन गड़बड़ हो जाएगी, right. So play around conversion rate, अगर आप कन्वर्जन रेट खराब है आपका, अगर आपका कन्वर्जन रेट बेटर है तो जस्ट प्ले अराउंड इट और आप देखो कि आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो।
ठीक है जी, so that's it from today's lesson. ये लेसन बहुत छोटा था but this is one of the most important lessons जो आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि बहुत लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या होती है कि उनके गोल्स बहुत बड़े होते हैं बट उनका जो budget है वो उस गोल के साथ अलाइन नहीं होता। तो ये अलाइन करना बहुत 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 ज्यादा आपके लिए जरूरी है। ठीक है, thank you so much for watching this lesson.